हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही यूट्यूब चैनल देवभूमि एक्सप्रेस में। और दोस्तों, आज के न्यूज़पेपर में आई हुई ये खबर, उत्तराखंड में नर्सों की बम्पर भर्ती जल्द होगी। जी हाँ दोस्तों, जितने भी दोस्त नर्सिंग की पढ़ाई कर रहे हैं और जिन्होंने कर ली है उनके लिए अच्छी खबर है, क्योंकि उत्तराखंड में आने वाली है बहुत जल्द नर्सिंग की जो विज्ञप्ति है, पोस्ट है, वो आने वाली है। फ़िलहाल तो अभी आचार संहिता लगी हुई है और उसके बाद ही जो भी होगा ये प्रोसेस होगी, विज्ञप्ति उसी के बाद आ पाएगी। तो ये दोस्तों इसलिए हुआ क्योंकि केंद्र सरकार ने राज्य सरकार पर दबाव बनाया है। केंद्र सरकार ने जो मरीजों मरीज और नर्सों के लिए जो छः अनुपात एक रखा गया था, उसके हिसाब से जो राज्य में तीस से चालीस मरीजों पर एक ही नर्स काम कर रहा है। इसका मतलब जो अस्पतालों में जो मरीज है उनकी देख रेख में बहुत ही कमी है, उनकी व्यवस्था सही से नहीं हो पा रही देख रेख उनकी। तो इसके चलते हुए केंद्र सरकार ने राज्य सरकार दबाव राज्य सरकार सारे राज्य सरकार पर दबाव बनाया और कहा है कि आपको जल्द से जल्द उत्तराखंड में जो नर्सों की कमी है उनको भरना होगा। और फ़िलहाल तो जो स्वास्थ्य विभाग ने जो ब्यौरा दिया है उसके हिसाब से अभी पंद्रह सौ के करीब नर्सिंग कैडर उपस्थित है अस्पतालों में, और जो विज्ञप्ति जारी होगी नर्सिंग पे वो कम से कम 400 जो पद है उन पर यह विज्ञप्ति जारी हो सकती है। 400 पदों पर विज्ञप्ति जारी हो सकती है नर्सिंग की। तो आप अपनी तैयारी पे लगी रहिए और ये मत सोचिए कि पोस्टें नहीं आएगी, आएगी ज़रूर। आप अपनी तैयारी पे लगी रहिए अभी से, जितने भी नर्सिंग कैडेट के अभ्यर्थी है वो अपनी तैयारी पे लगी रहिए। तो और थोड़ा और देखते हैं दोस्तों क्या लिखा गया है इसके बारे में थोड़ा। राज्य में नर्सिंग की पढ़ाई कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। सरकार अगले कुछ समय में नर्सों की बम्पर भर्ती निकालने जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के नर्सिंग कैडर को बढ़ाया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग में इस समय 1500 के करीब नर्सिंग कैडर है, लेकिन केंद्र ने इसे काफ़ी कम मानते हुए तीन गुना इजाफे की जरूरत बताई। इसके बाद राज्य सरकार इस पर विचार कर रही है। राज्य में इस समय अस्पतालों के मरीजों और पदों पर पुनर्गठन की प्रक्रिया जारी है। इसके बाद नर्सिंग कैडर बढ़ाने की योजना है। नर्सिंग एसोसिएशन अध्यक्ष मीनाक्षी जखमोला बताती है कि केंद्र ने राज्य में नर्सों की संख्या को बढ़ाने को कहा है। स्वास्थ्य सचिव नितेश झा ने भी माना है कि अस्पतालों की स्थिति के सुधार के लिए अधिक नर्सों की जरूरत है। उन्होंने कहा कि इस पर विचार किया जा रहा है। अभी चुनाव आचार संहिता लागू है, इसलिए कुछ संभव नहीं है। तो और थोड़ा देखते हैं, मानकों से काफ़ी कम नर्स है। उत्तराखंड में अस्पतालों अस्पतालों में नर्सों की काफ़ी कमी है। केंद्र ने मरीज और नर्सों के लिए छः अनुपात एक मानक रखा है। राज्य में तीस से चालीस मरीजों पर एक नर्स है। मानक के अनुसार आईसीयू में एक मरीज पर एक नर्स होना चाहिए, लेकिन राज्य में ऐसा नहीं है। नर्सों के 400 पद खाली चल रहे हैं इस समय। तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं आप नर्सों के जो 400 पद है वह खाली चल रहे हैं। तो इन पे विज्ञप्ति बहुत जल्द जारी हो सकती है आचार संहिता ख़त्म होने के बाद। तो आप अपनी तैयारी पे लगे रहिए और इसी के साथ नई नई जानकारी के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।